नमस्कार दोस्तों, हम लोग कक्षा आठ की एनसीईआरटी पढ़ रहे थे, जिसमें कल हम लोगों ने क्या पढ़ा था। कल हम लोगों ने नेचुरल फाइबर और सिंथेटिक फाइबर के बारे में पढ़ा था। उसमें हमने सिंथेटिक फाइबर को बहुत डिटेल में पढ़ाया था। नाइलॉन क्या होते हैं, एक्राइलिक फाइबर क्या होते हैं सिंथेटिक, और हमने पढ़ा था उसमें क्या है, मेटल और नॉन मेटल की फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है, मेटल और नॉन मेटल की केमिकल प्रॉपर्टी क्या होती है। तो कल हमने ये दो चैप्टर कंप्लीट किया था। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे कि जो प्राकृतिक संसाधन पाए जाते हैं इसमें से कौन से अक्षय प्राकृतिक संसाधन हैं और कौन से समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन हैं। दोस्तों प्रकृति में जो नेचर में क्या है, प्रकृति में विभिन्न संसाधनों की उपलब्धता की दृष्टि से प्रकृति में विभिन्न संसाधनों की संसाधनों की उपलब्धता की दृष्टि से उपलब्धता की दृष्टि से जो ये नेचुरल रिसोर्सेस हैं इनको दो भागों में बांटा गया है। पहला इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेस मतलब अक्षय अक्षय प्राकृतिक संसाधन, इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेस मतलब अक्षय प्राकृतिक संसाधन। ये ऐसे संसाधन हैं दोस्तों जो असीमित मात्रा में नेचर में पाए जाते हैं और मानव के उपयोग के द्वारा ये समाप्त होने वाले नहीं हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है, इसलिए इन्हें अक्षय प्राकृतिक संसाधन कहा जाता है। दोस्तों डेफिनेशन याद रखिएगा, ये पूछा जाता है अक्षय प्राकृतिक संसाधन किसे कहते हैं। तो दोस्तों इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल सनलाइट है और एयर है। ये अक्षय प्राकृतिक संसाधन है, ये अनलिमिटेड क्वांटिटी में है प्रकृति में और ह्यूमन की एक्टिविटी या क्रियाकलापों से ये खत्म होने वाले नहीं है। दूसरा क्या है दोस्तों, दूसरा क्या है, दूसरा है समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन। इसका नाम है समाप्त होने वाले होने वाले प्राकृतिक संसाधन मतलब exhaustible natural resources, exhaustible natural resources. तो ये ऐसे प्राकृतिक संसाधन है जो प्रकृति में क्या है, ये बहुत लिमिटेड है और ह्यूमन एक्टिविटी के या ह्यूमन क्रियाकलापों के द्वारा ये समाप्त हो सकते हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या है दोस्तों, याद रखिएगा, ये सब इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है कि अक्षय प्राकृतिक संसाधन क्या है और समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन क्या है। तो इसका एग्जाम्पल है हमारा जंगल हो गया, वाइल्ड लाइफ हो गई, हमारा पेट्रोलियम हो गया, कोल हो गया, मिनरल हो गया और नेचुरल गैसेज, ये सब समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन है।
दोस्तों फॉसिल फ्यूल की डेफिनेशन भी इम्पोर्टेंट है, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं जीवाश्म ईंधन। फॉसिल फ्यूल या जीवाश्म ईंधन कैसे बनते हैं? ये सजीव सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों से इनका निर्माण होता है, इसीलिए इनको जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। कैसे निर्माण होता है दोस्तों इनका? इनका निर्माण सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों से इनका निर्माण होता है, इसलिए इन्हें जीवाश्म ईंधन कहते हैं। दोस्तों अब हम क्या पढ़ेंगे, कोल। कोल किसे कहते हैं दोस्तों, ये भी इम्पोर्टेंट है। कोल पत्थर की तरह बहुत हार्ड होता है और काले रंग के कलर में होता है। कोल का यूज किया जाता है दोस्तों खाना पकाने में। पहले इसका यूज होता था रेलवे इंजन में और यूज किया जाता है थर्मल प्लांट में बिजली उत्पन्न करने के लिए। दोस्तों अंडर हाई प्रेशर, बहुत ज्यादा प्रेशर हो और बहुत ज्यादा टेम्परेचर हो तो जो डेड प्लांट होते हैं वो स्लोली किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, कोल में। तो दोस्तों इसको जरूर याद रखिएगा कि कोल कैसे बनता है। हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पे जो डेड प्लांट होते हैं वो स्लोली कन्वर्ट हो जाते हैं धीरे धीरे किसमें, कोल में। तो ये जो स्लो प्रोसेस होती है जिससे जो है डेड प्लांट किसमें, कोल में कन्वर्ट होते हैं, इस अभिक्रिया को कहते हैं कार्बोनाइजेशन। कार्बोनाइजेशन या कार्बोनीकरण, कार्बोनीकरण, इसे कार्बोनीकरण या कार्बोनाइजेशन कहते हैं दोस्तों। चूंकि कोल किससे बन रहा है, ये डेड वेजिटेशन प्लांट से बन रहा है, इसलिए इसको जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं। दोस्तों अभी हमने बताया था कि जीवाश्म ईंधन उन्हें कहते हैं जो सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों से बनते हैं। तो कोल भी किससे बन रहा है, जो डेड प्लांट है उनके रिमेन से बन रहा है, इसलिए इनको जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। दोस्तों जो कोल होता है, जब हम उसको इंडस्ट्री में क्या करते हैं, इसको प्रोसेस करते हैं, तो कोल से हमें कौन कौन सा यूजफुल पदार्थ प्राप्त होता है दोस्तों, ये याद रखिएगा। इससे हमें क्या मिलता है, इससे हमें कोक मिलता है, कोलतार मिलता है और कोल गैस मिलती है। तो अब हम दोस्तों ये पढ़ेंगे कि जो कोल है उससे जो यूजफुल प्रोडक्ट मिल रहा है सबके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। दोस्तों ये देखिए, ये कोल है, अभी हमने बताया था ये पत्थर की तरह हार्ड होता है और काले रंग के कलर में होता है। तो आप देख रहे होंगे ये बहुत हार्ड लग रहा है और बिल्कुल ब्लैक कलर में है। दोस्तों कोक के बारे में पढ़ेंगे। कोक क्या होता है, ये बहुत टफ होता है। पोरस का मतलब इसमें बहुत जो है सरंध्र होते हैं, सरंध्र, पोरस का मतलब सरंध्र होते हैं इसमें। और ये ब्लैक कलर का होता है, ब्लैक कलर का होता है। अगर कोई दोस्तों पूछे, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि ऑलमोस्ट प्योर फॉर्म क्या है, शुद्ध फॉर्म जो कार्बन का क्या है, वो कोक है दोस्तों।
इसका यूज कहाँ किया जाता है दोस्तों? इसका यूज किया जाता है manufacturing manufacturing of steel, steel बनाने में इसका यूज किया जाता है। और निष्कर्षण, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेनी मेटल, जिसे हिंदी में निष्कर्षण कहते हैं, ऑफ मेनी मेटल। तो कोक का यूज किया जाता है स्टील बनाने में और एक्सट्रैक्शन ऑफ मेनी मेटल में हम कोक का यूज करते हैं। दूसरा क्या है दोस्तों, कोल से हमें क्या प्राप्त होता है? पहला कोक हमने पढ़ लिया, दूसरा कोल तार है। कोल तार जो होता है वो ब्लैक होता है दोस्तों दिखने में और बहुत थिक लिक्विड होता है और इसकी बहुत अप्रिय गंध होती है। ये मिक्सचर किसका होता है? दो सौ सब्सटेंस का मिक्सचर होता है। आप ये देख रहे होंगे कोल तार ये कैसा है, ब्लैक है और ये थिक लिक्विड की तरह होता है और इसकी बहुत अप्रिय स्मेल होती है। इसका यूज कहाँ किया जाता है दोस्तों कोल तार का? इसका यूज किया जाता है सिंथेटिक ड्रग बनाने में, सिंथेटिक ड्रग बनाने में। और कहाँ यूज किया जाता है? प्लास्टिक पेंट, प्लास्टिक पेंट बनाने में, प्लास्टिक पेंट बनाने में, परफ्यूम बनाने में इसका यूज किया जाता है। और नैप्थलीन, नैप्थलीन बॉल, नैप्थलीन बॉल जिन्हें हम कपड़ों में रखते हैं, उसे बनाने में भी कोल तार का यूज किया जाता है। दोस्तों ये नोट बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि बिटुमन का यूज हम कहाँ करते हैं। दोस्तों बिटुमिन क्या है? बिटुमिन एक पेट्रोलियम है। इसका यूज किया जाता है पक्की सड़क बनाने में कोलतार की जगह। पहले पक्की सड़क बनाने में कोलतार का उपयोग किया जाता था, लेकिन आजकल बिटुमिन का उपयोग किया जाता है कोलतार की जगह पक्की सड़क बनाने में। दोस्तों तीसरा क्या है? पहला कोल से हमने पढ़ लिया कोक प्राप्त होता है, कोल तार प्राप्त होता है। दूसरा कोल गैस। कोल गैस हमको कैसे मिलता है? तो जब हम कोयले का, कोल का जब हम प्रक्रम करते हैं, प्रक्रम करते हैं कोक बनाने के लिए, तो उस दौरान हमको क्या ऑब्टेन होती है? उस दौरान हमको कोल गैस ऑब्टेन होती है। मतलब जब हम कोल का क्या करते हैं, कोल का प्रक्रम करते हैं कोक प्राप्त करने के लिए, तो उस दौरान हमको कोल गैस मिलती है। दोस्तों इसका यूज कहाँ किया जाता है? इसका यूज किया जाता है ईंधन के रूप में बहुत सी इंडस्ट्री में, ईंधन के रूप में बहुत सी इंडस्ट्री में इसका यूज किया जाता है।
दोस्तों ये नोट याद रखिएगा कि कोल गैस का उपयोग कहाँ किया जाता था। स्ट्रीट लाइट, जो सड़कों पे लाइट जलती है उसमें कोल गैस का उपयोग किया जाता था। इसे फर्स्ट टाइम कहाँ यूज किया गया था? स्ट्रीट लाइट, सड़कों पे जो लाइट जलती है उसमें कोल गैस का फर्स्ट टाइम उसका यूज किया गया था दोस्तों लंदन में अठारह सौ दस में, और न्यूयॉर्क में यूज किया गया था अठारह सौ बीस में। लेकिन आजकल क्या है दोस्तों, आजकल इस कोल गैस का यूज किया जाता है हीट के सोर्स के रूप में, मतलब जो उष्मा का सोर्स इसे माना जाता है, लाइट के लिए इसका उपयोग नहीं करते हैं। तो दोस्तों अभी तक हमने पढ़ा कोल से कौन कौन सी चीजें प्राप्त होती हैं। अब हम पढ़ेंगे पेट्रोलियम के बारे में। पेट्रोलियम क्या होता है, पेट्रोलियम कैसे बनता है। तो पेट्रोलियम जो होता है दोस्तों वो डेराइव्ड होता है। पेट्रा इसका मतलब रॉक होता है, ओलियम का मतलब आप सभी लोग जानते होंगे ऑयल होता है। ये मिक्स होता है कहाँ पे, रॉक पे, under the earth surface, earth surface के नीचे। पेट्रोलियम को दोस्तों जरूर याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछा जाए ब्लैक गोल्ड किसे कहते हैं, तो ब्लैक गोल्ड जो है काला सोना पेट्रोलियम को कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इससे बहुत यूजफुल पदार्थ प्राप्त होते हैं। हमारा पेट्रोल, डीजल और बहुत से ऐसे पदार्थ होते हैं जो बहुत यूजफुल होते हैं, जो हमें पेट्रोलियम से मिलते हैं, इसलिए हम पेट्रोलियम को क्या काला सोना कहते हैं। पेट्रोल और डीजल ये देखिए लिखा हुआ है कि ये नेचुरल रिसोर्सेस हैं, ये हमें ऑब्टेन होते हैं पेट्रोलियम से। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि पेट्रोलियम का निर्माण कैसे होता है, इसका निर्माण कैसे होता है, कैसे होता है। तो दोस्तों पेट्रोलियम का निर्माण जो होता है समुद्र में समुद्र में समुद्र में रहने वाले रहने वाले जीवों से होता है, जीवों से होता है पेट्रोलियम का निर्माण। जो समुद्र में जीव रहते हैं उनसे ही पेट्रोलियम का निर्माण होता है। जब ये जीव क्या है, जब ये जीव मर जाते हैं तो क्या होता है, ये सब समुद्र की तली में तली में ये सब बैठ जाते हैं, समुद्र की तली में बैठ जाते हैं। जब जीव मर जाते हैं दोस्तों तो समुद्र की तली में बैठ जाते हैं। इसके बाद ये क्या होता है, मिट्टी मिट्टी और रेत से और रेत से ढक जाते हैं। फिर क्या होता है, लाखों बरसों बाद लाखों बरसों बाद क्या होता है, वायु की अनुपस्थिति वायु की अनुपस्थिति अनुपस्थिति और और हाई प्रेशर हाई प्रेशर हाई प्रेशर, लाखों वर्षों बाद वायु की अनुपस्थिति, हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर जो इन मृत जीवों को किसमें, पेट्रोलियम, ये मृत जीव किसमें, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस में जो है कन्वर्ट हो जाते हैं, कन्वर्ट हो जाते हैं। तो इस तरह दोस्तों पेट्रोलियम का निर्माण होता है। दोस्तों ये नोट है, इसको याद रखिएगा कि विश्व का पहला तेल कुआं कहाँ खोदा गया, तो विश्व का पहला तेल कुआं जो है पेंसिल्वेनिया जो यू एस ए में है वहां खोदा गया अठारह सौ उनसठ में। और जो है अठारह सौ सड़सठ में ऑयल का पता कहाँ चला, मोकाम इन असम में, यहाँ पे ऑयल का पता चला। दोस्तों इंडिया में तेल कहाँ पाया जाता है? असम में पाया जाता है, गुजरात में पाया जाता है, मुंबई हाई में पाया जाता है और गोदावरी कृष्णा नदियों के बेसिन में पाया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा कि भारत में तेल कहाँ पाया जाता है। अब क्या पढ़ेंगे दोस्तों, पेट्रोलियम की रिफाइनिंग कैसे होती है। दोस्तों पेट्रोलियम जो है ये मिक्सचर है किसका, पेट्रोलियम मिक्सचर है पेट्रोलियम पेट्रोलियम गैस का, गैस का, पेट्रोल का, पेट्रोल का, डीजल का, डीजल का और किसका, और लुब्रिकेटिंग लुब्रिकेटिंग ऑयल का, ऑयल का और पैराफिन और पैराफिन पैराफिन वैक्स का। तो दोस्तों पेट्रोलियम किसका मिक्सचर है, पेट्रोलियम गैस का, पेट्रोल का, डीजल का, लुब्रिकेटिंग ऑयल का और पैराफिन वैक्स का। तो प्रोसेस प्रोसेस ऑफ जो ये वेरियस वेरियस कंपोनेंट हैं इनके मिक्सचर में, पेट्रोल के मिक्सचर में इनको अलग करना ही, प्रोसेस ऑफ सेपरेटिंग, इन सबको अलग करना ही अलग करना ही various constituent of petroleum, various constituent of petroleum, इन सबको अलग करना ही क्या कहलाता है, रिफाइनिंग। रिफाइनिंग का मतलब होता है दोस्तों पेट्रोलियम को शुद्ध करना, ये कहलाता है रिफाइनिंग ऑफ पेट्रोलियम। तो दोस्तों अभी तक हमने कोल के बारे में पढ़ा, कोल से क्या ऑब्टेन होता है उसके बारे में डिटेल में देखा। इसके बाद हमने पेट्रोलियम पढ़ा, इसका निर्माण कैसे होता है, विश्व का पहला तेल कुआं कहाँ खोदा गया था और भारत में तेल कहाँ मिलता है और रिफाइनिंग पेट्रोलियम की कैसे करते हैं। अब दोस्तों हम क्या पढ़ेंगे, नेचुरल गैस क्या है। नेचुरल गैस को दोस्तों हम स्टोर करते हैं अंडर हाई प्रेशर पे, जिसे क्या कहते हैं, जिसे सी एन जी कहते हैं। सी एन जी सी एन जी का जो यूज होता है दोस्तों वो घर में और फैक्ट्री में किया जाता है और ये हमें पाइपलाइन के थ्रू सप्लाई होती है सी एन जी की। दोस्तों जो हमारी कंट्री है, हमारी कंट्री है, हमारी कंट्री है, अगर ये पूछा जाए हमारी कंट्री में नेचुरल गैस नेचुरल गैस कहाँ पाई जाती है, नेचुरल गैस कहाँ पाई जाती है, तो हमारे कंट्री में नेचुरल गैस पाई जाती है त्रिपुरा में, राजस्थान में, राजस्थान में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में और कृष्णा कृष्णा गोदावरी डेल्टा में पाया जाता है, गोदावरी डेल्टा में पाया जाता है। तो दोस्तों हमारे देश में नेचुरल गैस कहाँ पाया जाता है? त्रिपुरा में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में, कृष्णा गोदावरी डेल्टा में नेचुरल गैस पाया जाता है। दोस्तों अभी हमने बताया था कि पेट्रोलियम के बहुत से कंस्टिट्यूएंट हैं और इनका यूज कहाँ होता है, तो अब हम इस टेबल से देखेंगे। पेट्रोलियम गैस जो है लिक्विड के रूप में एल पी जी होती है, इसका यूज ईंधन के रूप में घरों और इंडस्ट्री में करते हैं। कहाँ? ईंधन के रूप में घरों और इंडस्ट्री में करते हैं। पेट्रोल का यूज हम कहाँ करते हैं? मोटर फ्यूल में करते हैं हम और एविएशन फ्यूल में, और सॉल्वेंट की तरह इसका यूज किया जाता है ड्राई क्लीनिंग के लिए पेट्रोल का। केरोसिन का यूज कहाँ करते हैं? ईंधन के रूप में हम स्टोव में करते हैं, लैंप में करते हैं और जेट एयरक्राफ्ट में करते हैं। डीजल का उपयोग हम कहाँ करते हैं दोस्तों? डीजल का उपयोग हम ईंधन के रूप में हैवी मोटर व्हीकल्स जो हैं और इलेक्ट्रिक जनरेटर, इसमें हम डीजल का ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं। लुब्रिकेटिंग ऑयल का यूज क्या होता है? ये लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है। पैराफिन वैक्स का यूज हम कहाँ करते हैं? हम इसका यूज ऑइंटमेंट में, कैंडल में और वैसलीन, ये सब किससे बने होते हैं? हमारे पैराफिन वैक्स से बने होते हैं। बिटुमन का उपयोग अभी हमने नोट में बनाया था, इसका यूज किया जाता है रोड, पक्की रोड बनाने में। पहले इसका पहले पक्की रोड बनाने में कोल तार का यूज किया जाता था, लेकिन आजकल बिटुमन का उपयोग किया जाता है और इसका यूज पेंट बनाने में होता है। तो दोस्तों L P G, petrol, kerosene, diesel, lubricating and paraffin wax और बिटुमिन, ये सब पेट्रोलियम के कंस्टिट्यूएंट हैं। वह केमिकल प्रोसेस जिसमें जो पदार्थ होता है ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके उष्मा देता है उसे हम दहन कहते हैं, और पदार्थ जिसका कंबसन दहन होता है उसे कंबस्टेबल कहते हैं या इसे हम ईंधन भी कहते हैं।
दोस्तों एग्जाम्पल के लिए जैसे मैग्नीशियम को हम जलाते हैं तो मैग्नीशियम का ऑक्साइड और उष्मा और लाइट प्रोड्यूस होती है। अगर चारकोल को चारकोल को आप जलाते हो तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस उष्मा प्लस उष्मा और लाइट प्रोड्यूस होती है। दोस्तों ये नोट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो सन है उससे हमें हीट और लाइट दोनों मिलती है। किससे? न्यूक्लियर रिएक्शन के द्वारा सन से हमें जो है हीट और लाइट दोनों मिलती है। दोस्तों इग्निशन टेम्परेचर को क्या कहते हैं, याद रखिएगा डेफिनेशन। इग्निशन टेम्परेचर या ज्वलन ताप, ज्वलन ताप किसे कहते हैं? वह न्यूनतम ताप जिस पे कोई पदार्थ क्या है जलने लगे, कोई पदार्थ क्या है जलने लगे। याद रखना है न्यूनतम ताप जिस पे कोई पदार्थ जलने लगे वह उस पदार्थ का ज्वलन ताप कहलाता है। दोस्तों ये नोट इम्पोर्टेंट है। जो माचिस की तीली होती है, माचिस की तीली होती है, माचिस की तीली उसके सिरे पे क्या लगा होता है? उसके सिरे पे लगा होता है एंटीमनी, एंटीमनी, एंटीमनी ट्राइसल्फाइड। माचिस की तीली के सिरे पे लगा होता है एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट, पोटेशियम क्लोरेट। तो माचिस की तीली के सिरे पे लगा होता है एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट। और जहां पे हम माचिस को रगड़ते हैं, जहां पे हम माचिस को रगड़ते हैं वहां क्या लगा होता है दोस्तों? वहां लगा होता है चूड़ित, चूड़ित कांच लगा होता है और बहुत थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा लाल फास्फोरस लगा होता है। जो क्या है, ये लाल फास्फोरस कम खतरनाक होता है। ये किस में कन्वर्ट हो जाता है? ये लाल फास्फोरस कन्वर्ट हो जाता है श्वेत फास्फोरस में, श्वेत फास्फोरस में। इसके बाद ये श्वेत फास्फोरस क्या करता है? इमीडिएटली इमीडिएटली रिएक्ट कर जाता है। किससे रिएक्ट कर जाता है? किससे? पोटेशियम क्लोरेट से। श्वेत फास्फोरस इमीडिएटली रिएक्ट कर जाता है पोटेशियम क्लोरेट से, जो माचिस की तीली के सिरे पर लगा है और प्रोड्यूस करता है बहुत ज्यादा। क्या प्रोड्यूस करता है? उष्मा, जिससे क्या होता है, जिससे जो है एंटीमनी एंटीमनी ट्राइसल्फाइड का ट्राइसल्फाइड का ट्राइसल्फाइड का दहन दहन प्रारंभ हो जाता है और वो जलने लगता है, प्रारंभ हो जाता है और वह जलने लगता है।
तो दोस्तों याद रखिएगा कि माचिस की तीली के सिरे पर क्या लगा होता है, एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट। और जहां पे माचिस की तीली रगड़ते हैं वहां पे चूड़ित कांच और लाल फास्फोरस बहुत थोड़ा सा लगा होता है। इसके बाद क्या होता है, जब हम उसको रगड़ते हैं तो ये लाल फास्फोरस तुरंत किसमें, सफेद फास्फोरस में कन्वर्ट होके तुरंत रिएक्शन करता है, जो माचिस की तीली के सिरे पर लगा है पोटेशियम क्लोरेट। और उसके बाद उससे रिएक्ट करने के बाद बहुत ज्यादा उष्मा उत्पन्न कर देता है, जिससे क्या है, एंटीमनी ट्राइसल्फाइड का दहन प्रारंभ हो जाता है और वो जलने लगता है। अब क्या हम पढ़ेंगे दोस्तों, इन्फ्लामेबल सब्सटेंस या ज्वलन ज्वलनशील ज्वलनशील पदार्थ किसे कहते हैं, ज्वलनशील पदार्थ किसे कहते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका ज्वलन ताप बहुत कम हो, बहुत कम हो ज्वलन ताप, और वो बहुत आसानी से आग पकड़ लेते हो, उसे क्या कहते हैं, ज्वलनशील पदार्थ कहते हैं दोस्तों। मतलब ज्वलनशील पदार्थ वो होते हैं जिनका इग्निशन या ज्वलन ताप बहुत कम होता है और आसानी से आग पकड़ लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए पेट्रोल, पेट्रोल, अल्कोहल, अल्कोहल और एल पी जी, ये सब ज्वलनशील पदार्थ हैं। दोस्तों ये नोट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है कि सबसे कॉमन फायर एक्सटिंग्विशर या आग बुझाने के लिए हम क्या यूज करते हैं। सबसे कॉमन है जब आग लगी हो उसको बुझाने के लिए हम वाटर का यूज करते हैं। बट वाटर कब काम करता है दोस्तों, जब आग लगी हो किसमें, पेपर पे या लकड़ी की चीजों पे आग लगी हो, तब हम वाटर का यूज करते हैं आग बुझाने के लिए। दोस्तों यदि आग लगी हो किसमें, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट में या इन्फ्लामेबल मटेरियल जैसे पेट्रोल डीजल में, तो कार्बन डाइऑक्साइड बेस्ट होता है आग बुझाने के लिए। क्यों? क्योंकि ये ऑक्सीजन से भारी होता है और जहां आग लगी होती है कार्बन डाइऑक्साइड उसको चद्दर की तरह ढक लेता है, जिससे जो है ईंधन और ऑक्सीजन के बीच जो कांटेक्ट होता है वो खत्म हो जाता है और आग हमारे कंट्रोल में आ जाती है। दोस्तों ये काम कैसे करता है कार्बन डाइऑक्साइड, आपने देख लिया कि ये जो है चद्दर की तरह कवर कर लेता है, जिससे ईंधन और ऑक्सीजन के बीच जो कांटेक्ट था वो खत्म हो जाता है और फायर कंट्रोल हो जाती है आग।
दोस्तों जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है इसको हम उच्च दाब पर क्या करते हैं, उच्च दाब पर हम द्रव के रूप में क्या करते हैं, द्रव के रूप में हम इसको सिलेंडर में भर लेते हैं, सिलेंडर में भर लेते हैं, सिलेंडर में भर लेते हैं। जब सिलेंडर से ये छोड़ी जाती है तो ये बहुत तेजी से, जब कार्बन डाइऑक्साइड सिलेंडर से छोड़ी जाती है तो ये फैलती बहुत तेजी से है, बहुत तेजी से फैलती है और ये बहुत ठंडी होती है और बहुत और क्या होती है और बहुत ठंडी होती है, ठंडी होती है। ये ना तो आग को ये ना तो आग को चारों ओर से घेरती है बल्कि ईंधन के ताप को भी कम कर देती है। ये क्या करती है, ये ना तो आग को चारों ओर से घेरती है बल्कि जो ईंधन होता है उसका ताप भी कम कर देती है, क्योंकि ये बहुत ठंडी होती है और आग कंट्रोल हो जाती है। अब क्या पढ़ेंगे दोस्तों, अभी हमने ईंधन पढ़ा, अब हम ईंधन के टाइप पढ़ेंगे। पहला टाइप है उसमें रैपिड कंबसन या तीव्र, इसे हिंदी में क्या कहते हैं, तीव्र दहन। गैस जो बहुत तेजी से जलती है और क्या प्रोड्यूस करती है, उष्मा और लाइट। ऐसे दहन को हम क्या कहते हैं, हम तीव्र दहन कहते हैं। और दोस्तों दूसरा क्या है, स्पॉन्टेनियस कंबसन या स्वतः स्वतः दहन किसे कहते हैं। जो दहन होता है वो उस मटेरियल में हो जो अचानक फ्लेम के साथ जलने लगे बिना किसी काज के, तो उसे वहां कहते हैं स्वतः दहन। मतलब ऐसा दहन जो उस मटेरियल में लगे जो अचानक जलने लगे बिना किसी कारण के, तो उसे हम कहते हैं स्वतः दहन। दोस्तों फ्यूल या ईंधन क्या होता है, ईंधन क्या होता है, ईंधन जो होता है सोर्स होता है किसका, हीट एनर्जी का। किसके लिए, डोमेस्टिक और इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए ईंधन का हम यूज करते हैं हीट एनर्जी के सोर्स के रूप में। मेनली जो ईंधन होता है वो क्या होता है, वुड, चारकोल, पेट्रोल, केरोसिन, ये सब क्या है, ये सब सब्सटेंस ईंधन के रूप में यूज किए जाते हैं। दोस्तों अगर ये पूछा जाए एक अच्छा अच्छा ईंधन आप किसे मानते हैं, अच्छा ईंधन आप किसे मानते हैं, तो अच्छा ईंधन दोस्तों वो होता है जो बहुत आसानी से क्या हो, आसानी से, बहुत आसानी से क्या हो, बहुत आसानी से उपलब्ध हो, बहुत आसानी से उपलब्ध हो, बहुत सस्ता हो, बहुत सस्ता हो।
बहुत सस्ता हो और क्या करे और जले जले एयर में क्या है, बहुत मॉडरेट रेट में, इजली मॉडरेट रेट में बहुत इजली जल जाए, मॉडरेट रेट में बहुत इजली जल जाए, मतलब वो बहुत आसानी से उपलब्ध हो, सस्ता हो, बहुत इजली मॉडरेट रेट में एयर में जल जाए और क्या हो, और ये जो है लार्ज, इससे बहुत अधिक मात्रा में, बहुत अधिक मात्रा में उष्मा उत्पन्न हो, उष्मा उत्पन्न हो और ये जब जल जाए तो कोई भी अवांछनीय पदार्थ अवांछनीय पदार्थ ना छोड़े जलने के बाद। और इसका जो कैलोरीफिक वैल्यू हो, कैलोरीफिक वैल्यू हो, कैलोरीफिक वैल्यू हो या उष्मीय मान इसका बहुत हाई हो, बहुत हाई हो तो उसे ही अच्छा ईंधन मानते हैं। दोस्तों ऐसा कोई भी ईंधन नहीं है जो इन सारी प्रॉपर्टी को फॉलो करे, तो प्रकृति में कोई भी आइडियल ईंधन नहीं माना गया है किसी को भी। कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है दोस्तों, इसे हम क्या कहते हैं, अभी हमने बताया, इसे उष्मीय मान कहते हैं। एक किलोग्राम ईंधन को जलाने से जलाने से जितनी उष्मा उत्पन्न होती है उसे उस ईंधन की क्या कहते हैं, उसे उस ईंधन की उष्मीय मान कहते हैं। दोस्तों यह एक्सप्रेस होती है किसमें, इसकी यूनिट होती है किलो जूल पर केजी। तो डेफिनेशन याद रखिएगा दोस्तों। और ये भी इम्पोर्टेंट है कि एक अच्छा ईंधन किसे मानते हैं, जिसका उष्मीय मान उष्मीय मान बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा होता है। अब दोस्तों हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, एसिड रेन क्या होता है। वायुमंडल में ऑक्साइड होते हैं सल्फर और नाइट्रोजन के, जब ये डिसॉल्व होते हैं रेन में तो जब बारिश होती है तो ये जो ऑक्साइड होते हैं सल्फर और नाइट्रोजन के, ये सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड बना लेते हैं। दोस्तों ये दोनों ही बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है, इसलिए इस वर्षा को क्या कहते हैं, इस वर्षा को अम्ल वर्षा कहते हैं। इस वर्षा को क्या कहते हैं, अम्ल वर्षा कहते हैं। यह दोस्तों बहुत ही हानिकारक होती है फसलों के लिए, हमारी बिल्डिंग के लिए और सॉइल के लिए। बहुत सी बिल्डिंगें इससे खराब हो जा रही हैं। दोस्तों एक नोट है, ये इम्पोर्टेंट है कि यूज जो डीजल और पेट्रोल का होता है वो ऑटोमोबाइल में डीजल और पेट्रोल का यूज जो है आजकल रिप्लेस कर दिया गया है सी एन जी के द्वारा। सी एन जी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों compressed compressed natural gas. Natural gas क्यों रिप्लेस कर दिया गया है? क्योंकि जब सी एन जी जलता है तो इससे हार्मफुल या हानिकारक पदार्थ बहुत थोड़ी सी मात्रा में निकलता है, इसलिए इसे स्वच्छ ईंधन माना गया है सी एन जी को।
तो दोस्तों आज के टॉपिक में हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा अक्षय प्राकृतिक संसाधन और समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं और कोल के प्रोसेसिंग से हमें क्या क्या मिलता है उसके बारे में डिटेल में पढ़ा था। पेट्रोलियम क्या होता है, पेट्रोलियम कैसे बनता है उसके बारे में पढ़ा दोस्तों। कंबसन पढ़ा, कंबसन के दहन के टाइप पढ़ा और ज्वलन ताप पढ़ा, ज्वलनशील पदार्थ के बारे में पढ़ा, अम्ल वर्षा के बारे में पढ़ा है। यदि आपको कोई डाउट होता है तो दोस्तों आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिएगा। धन्यवाद।